Hello students, welcome to the Future Academy. We are here for your better future. Let's learn, let's start the video. So so, आज के इस सेशन में हम स्टैंडर्ड टेन हिंदी सब्जेक्ट में चैप्टर नंबर नाइन है आपका कुत्ते की सीख। एक पोयम है और इस पोयम को हमने पढ़ लिया है। स्वाध्याय का पार्ट वन भी पढ़ लिया है जिसके अंदर हमने question number one two and three को सॉल्व किया था। अगर आपने ये दोनों वीडियोस नहीं देखे हैं तो ऊपर जो आई बटन दिखाई दे रहा है वहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको इसकी लिंक मिल जाएगी। चैप्टर की भी लिंक मिल जाएगी, पार्ट वन की भी लिंक मिल जाएगी, तो आप उसको देख सकते हो और समझ सकते हो। इस पार्ट के अंदर, पार्ट टू के अंदर हम बात करने वाले हैं question number four, five, six and seven, ये चार क्वेश्चन के बारे में हम बात करेंगे, उसको सॉल्व करेंगे और आपको ज़्यादा अच्छे से समझाने की कोशिश करेंगे। ये सब करते हैं उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। 93% स्टूडेंट अभी तक ऐसे हैं जो लोग उन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पता नहीं क्यों नहीं कर रहे हैं। आपकी जो मोबाइल की स्पेस है उसके अंदर आप सब्सक्राइब कर दोगे तो ज़्यादा भार नहीं हो जाएगा या फिर स्पेस भर नहीं जाएगी। आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना है और हमें सपोर्ट करना है, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर देना, शेयर भी करना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर चार पांच वाक्य में आपको लिखने हैं, यानी थोड़ा विस्तार से आपको उत्तर लिखना है। नंबर वन कौन सा है? कुत्ते की सीख काव्य से क्या बोध मिलता है, हमें क्या सीखने को मिलता है इस पोएम के ज़रिए? तो उत्तर आप ऐसे लिख सकते हो। इस काव्य में एक शिकारी कुत्ता एक खरहे का पीछा करता है, खरा यानी खरगोश का एक पीछा करता है, और खरा अपनी जान बचाने के लिए भागता हुआ एक कंटीली झाड़ी में छिप जाता है और उसकी जान बच जाती है। तो यहाँ पे ये पूरी स्टोरी है कि एक खरा है, एक, एक खरगोश है, उसका पीछा एक शिकारी कुत्ता करता है और खरा कंटीली झाड़ी में छिप जाता है और उसकी जान बच जाती है। इस काव्य से यह बोध मिलता है कि चाहे छोटा जीव हो या बड़ा, कमज़ोर हो या शक्तिशाली, जब उसके प्राण पर बनाती है तो उसमें अद्भुत शक्ति आ जाती है। व्यक्ति को संकट के समय अपनी सारी शक्ति लगाकर अपनी जान बचानी चाहिए। तो यहाँ पे कोई भी इंसेक्ट हो, छोटा हो या बड़ा हो, शक्तिशाली हो या कमज़ोर हो, पर जब उसकी जान पर बनाएगी तो वह अपनी सारी एनर्जी लगाकर बचने की कोशिश करेगा और अपने प्राण की रक्षा करेगा। तो यहाँ पे यही सीख मिलती है हम इस पोएम के ज़रिए हमें कि जब भी हम संकट में आ जाए तो हमें हमारी होप नहीं छोड़नी चाहिए, हमारी पूरी एनर्जी लगा के, पूरी शक्ति लगाकर उस संकट से बाहर निकलने की कोशिश करनी चाहिए। ठीक है, अभी आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू कौन सा है देखते हैं। कुत्ते की सीख का जो पोयम है उसको कहानी के रूप में लिखिए। आपको इस पूरे पोयम को कहानी के रूप में प्रेजेंट करना है तो आप ऐसे लिख सकते हो। एक जंगल में एक घनी झुरमुट में एक खरगोश छिप कर रहता था। वह चुनकर नरम नरम घास खाता था, किसी को देखता तो वो झाड़ी में छिप जाता था। एक बार जंगल में एक शिकारी कुत्ता आया। वह शिकार की खोज में झाड़ी झाड़ी सूंघने लगा। सूंघते सूंघते उस झुरमुट के पास पहुंचा जिसमें खरगोश रहता था। आहट पाते ही खरगोश भाग खड़ा हुआ। कुत्ता लगातार चार मिनट तक खुले खेत में उसका पीछा करता रहा, पर वह उसे पकड़ नहीं सका। तब तक सामने एक कंटीली झाड़ी आई और खरगोश छलांग लगाकर उसमें छिप गया। तो ये सारी चीज़ें आपको पता है, आगे लिख सकते हो आपकी। कुत्ता इधर उधर सूंघकर निराश होकर वापस जाने लगा। एक लोमड़ी खड़ी खड़ी यह सारी घटना देख रही थी। उसने कुत्ते से कहा, मामा तुम हार गए, तुम इतने मोटे ताजे हो, पर वन के छोटे छोटे जीव जंतुओं को भी नहीं पकड़ पाते। ऐसा लोमड़ी उनको कटाक्ष करती है और कहती है कि क्या मतलब इतना मोटे ताजे होने का। फिर यहाँ पे कुत्ता लोमड़ी से कहता है कि अरे पगली, तुम इस रहस्य को नहीं समझ सकती। मेरे और खरहे के दौड़ने में अंतर है। क्या अंतर है दोनों में? मैं उसके पीछे अपने भोजन के लिए दौड़ रहा था, जबकि खरा अपनी जान बचाने के लिए भाग रहा था। कहा गया है कि कोई भी उद्यम करो तो जान बचा कर करो, यानी अगर आप खाना ढूंढ रहे हो खाने के लिए या फिर घर चलाने के लिए पैसे कमा रहे हो तो जान बचा कर आपको सेफ्टी वाइज अपना काम करना चाहिए, जिससे आपको खाना मिल जाए, आपकी घर की चीज़ें चलने लगे ऐसे। पर संकट आने पर अपनी पूरी ताकत लगाकर अपनी जान बचाने की कोशिश करो। यहाँ पे ये फर्क बताया है। कुत्ता किस लिए दौड़ रहा था? अपना खाना पाने के लिए। तो इतने ज़्यादा उसको कश्म मतलब कंटीली झाड़ी में घुसकर अपने आप को चोट लगाकर खाना प्राप्त करने की ज़रूरत नहीं है। वो ट्राई कर रहा था, दौड़ा, मेहनत की, उसने सब कुछ किया और फिर नहीं मिला तो ठीक है, कोई दूसरा मिल जाएगा, ऐसे ढूंढ के वो निकल गया। लेकिन खरगोश किस लिए दौड़ रहा था? वो अपनी जान बचाने के लिए दौड़ रहा था, इसलिए उसने अपनी पूरी शक्ति लगा दी थी और कंटीली झाड़ी आई तब भी वो उसके अंदर घुस गया। तो ये दो फर्क यहाँ पे बताए गए हैं। तो वो कहता है कि अरे पगली, तुम इस रहस्य को नहीं समझी, हम दोनों के दौड़ने में अंतर है। कुत्ता था वो खाना पाने के लिए दौड़ रहा था, जबकि खरगोश अपनी जान बचाने के लिए दौड़ रहा था। तो ये पूरी कहानी आपको इस तरीके से लिखनी है, ठीक है। देन आगे यहाँ पे है निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ स्पष्ट कीजिए। नंबर वन है, कहते हैं सब शास्त्र कमाओ रोटी जान बचाकर, पर संकट में प्राण बचाओ सारी शक्ति लगाकर। अभी हमने जो समझा वही का वही लिखना है, तो कैसे लिखोगे? तो यहाँ पे लिख सकते हो क्योंकि शास्त्रों में कहा गया है कि जान महत्वपूर्ण है, अपनी जीविका के लिए वही उद्यम करो जिसमें जान पर कोई आंच ना आए। आपके जीवन पर कोई आंच नहीं आनी चाहिए। काम ऐसा करना है जिसमें आप सेफ्टी वाइज काम कर सको और पैसे कमा सको। पर जब जान पर संकट आए तो प्राण रक्षा के लिए अपनी पूरी शक्ति लगा दो। ऐसे अवसर पर शरीर में विशेष शक्ति आ जाती है और ऐसे अवसर पर हमारे शरीर के अंदर ऑटोमेटिकली एनर्जी जनरेट होती है, शक्ति आ जाती है। हमें भी नहीं पता चलता कि इतनी एनर्जी हमारे अंदर कैसे आई। कभी कभार ऐसा होता है कि ऐसी कंडीशन आप देखते हो तो अचानक से आपके अंदर स्फूर्ति भी आ जाएगी, शक्ति भी आ जाएगी, आप किसी की जान बचा भी दोगे या अपनी जान भी बचा दोगे, लेकिन बाद में रियलाइज़ करोगे यार इतना बड़ा हैवी काम मैंने कैसे कर लिया या फिर मैं उससे बाहर कैसे आ गया। तो ऐसा होता है, हमारे शरीर के अंदर ऑटोमेटिक विशेष प्रकार की शक्ति आ जाती है उस समय पे। तो आपको इतना छोटा सा इसका आंसर लिखना है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और आगे आता है आपका पर्यायवाची शब्द दीजिए। नंबर वन है यहाँ पे खरहा, नंबर टू है जुरमुट, फिर है शिकारी, कंटीली, बीहड़, देह, दीवानी एंड शक्ति। इसका उत्तर हम ऐसे लिख सकते हैं, खरहा तो होगा खरगोश, जुरमुट का होता है जाड़ी, शिकारी यानी आखेटक, कंटीली यानी कांटेदार, बीहड़ यानी भयावह भयानक, देह यानी शरीर, दीवानी यानी पगली, शक्ति यानी जोर, ताकत, एनर्जी जो होती है उसको शक्ति कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पे विरोधी शब्द दीजिए। नंबर वन है दूर, नंबर टू है यहाँ पे आखिर, फोर थ्री है पीछे, देन निराश, देन मोटी एंड कमाना। तो इसके अपोजिट क्या हो गया? दूर का होता है निकट, नज़दीक, आखिर का होता है पहले, पीछे का होता है आगे, निराश का होता है आशावान, मोटी का होता है पतली और कमाना यानी और कमाना यानी खर्चना। तो ये थे सारे विरोधी शब्द और हमने ये पूरा जो exercise है, स्वाध्याय है, उसको सॉल्व कर दिया है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। और thank you so much all of you for joining this session. हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। This is a future academy. मिलते हैं नए सेशन में नए वीडियो के साथ। तब तक टेक केयर, बाय।